हाई लोगे जाज की बीडियो में हम आपको एक्सप्रेस एम तरवंजेस्ट की सैटिंग के बारे में बताएंगे जहां पर की आई पेल के लाइव मैच आप फ्रीटु एर देख सकते हैं और जे सैटलाइट हमने दो फीट डिसपार सट की है एक्सप्रेस तरवंजेस्ट का आप जे कबरेज मैप देख सकते हैं कि इस एरिया में जे सैटलाइट आप बहुत हिसानी से चला सकते हैं वीडियो को पूरा दे करें जाहेगी कि आप कैसे बैकार सकते हैं ऐब देख सकते हैं कि आपको This lnb की साटेंगा आपको ऐसे रहनी होगी और एसा रखने से आपको सेगेल बढ़ है इमड़ेगा और फॅर और इसा कर के आपको जे टिरग हैं अब्रेच अप рядद कर लेनी है और इसकी साटेंग के यह आपको जहां पर आपकी ABS free disk set होती है उससे आपको disk को right hand side करना पड़ेगा यह देख साथे हैं हमने यह express तरवंजे इस पर यह हमारी disk की setting कर दी है और इन दोनों में जो difference है वो एक centimeter के पास दोनों satellite में difference है और यह आपको disk को जुकाना पड़ेगा आपको जो DD free disk है उससे भ जाएगा और थोड़ा सा उपर नीचे करके आपको express तरवंजे इस्ट का signal मिल जाएगा और साथ में अगर आपके एरिया में जासाट बंजे इस्ट का signal है तो आप इसके साथ में आपको जासाट के जो चैनल है बूपी प्राप्त हो जाएंगे जिए आप देख साते हैं कि ये डिश आपकी इतनी डाउन चलेगी और ये हमारा जेव बॉक्स है हमने आटो सर्थ पे लगा दिया है और ये हमारे पास जो भी चैनल आ रहे हैं आप देख साकते हैं वीडियो को पूरा देखते रहे हैं जान देख सकते हैं और साथ ही में एक याउस हट बंजाइस्ट का जदी आप के आम है अपकंजिक्ट के अपके एडाबस है वहे है कि लास्ट येर भी जो चैनल है वो लबर टीवी बहां पर एच्टी के एच्टी में जो आई प्यल के मैच चाल रहे थे और जब देख साते हैं जो बतन टीवी है जहां पर जे आई प्यल का मैच आने वाले हैं 2008 रहां के और जे इसका सिगनल भी आप देख साथे हैं और जे आप इस सैटलाइड पर जे प्रीडू एयर जो है आई प्यल के मैच देख सकते हैं और आपके ज़िजाब साथ के चैनल भी आपको इसके साथ में देखने को मिल जाएंगे और लवर टीवी है जहां पर भी आप उसाथा है कि इस बार फिर से जो लाइव आई प्यल के मैच आए तो आप लवर टीवी पर भी आई प्यल के मैच का फॉल एच्डी में अनादर आप सकते हैं अगर आपको जह हमारा विडियो बडिए लगा तो लाइक और शेर करना मत भूलें जदी आपने हमारी चैनल आप तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आईका उनको दबार ना मत भूले ताकि हमारे आने बाली कर ये आपको साफसे पहले मिल सकें